नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके channel education for better tomorrow में। आज हम आपको बताने जा रहे हैं यूपी एनएचएम के द्वारा जो वैकेंसी आई थी उसके बारे में। तो इसमें कैंडिडेट का जो इशू है 2800 VACANCY से रिलेटेड, उसके बारे में है सबसे ऊपर इन्फॉर्मेशन, और एप्लीकेशन लिंक यहाँ पे दिया गया है। तो इस एप्लीकेशन लिंक पे कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं, हम उस उन इंस्ट्रक्शंस को देखते हैं। उसके बाद हम आपको बताएंगे इसमें कि इसको अप्लाई कैसे करना है। सारी गाइडलाइन आपको एक एक स्टेप का हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर ले जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। और इस वैकेंसी से रिलेटेड और बाकी govt job से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन हम आपको प्रोवाइड कराएंगे। आपके पास सारी इन्फॉर्मेशन पहुंचती रहे उसके लिए अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करें, जिससे आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस ना हो जाए। चलिए, इसमें सबसे पहले हम अप्लाई लिंक पे आए तो यहाँ पे आपको दिख रहा है नेशनल हेल्थ मिशन का वेबसाइट ओपन है। इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है जो कि हमने अपने पुराने वीडियो में बताया था डिटेल नोटिफिकेशन वाले में कि लास्ट डेट का वेट नहीं करना है, क्योंकि लास्ट डेट लास्ट मोमेंट में क्या होता है, बहुत ज़्यादा भीड़ हो जाता है वेबसाइट पे और वेबसाइट बहुत बिजी हो जाता है, तो बहुत सारे कैंडिडेट का एप्लीकेशन फॉर्म नहीं फिल हो पाता है। तो उसके लिए जो एनएचएम है वो रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा। तो इसलिए आप अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग अगर आपको अप्लाई करना है तो जल्दी से जल्दी अप्लाई करके, अब इसमें जो डेट है तीस छः दो दो हज़ार इक्कीस को ग्यारह बजे ये फॉर्म स्टार्ट हो चुका है। आज आज ये फॉर्म स्टार्ट हो चुका है। बीस सात दो हज़ार इक्कीस मिडनाइट ग्यारह उनसठ तक ये फॉर्म आप फिल कर सकते हैं। इसमें सारे इंस्ट्रक्शंस को पढ़ने के बाद I agree start button पे क्लिक करेंगे फर्दर प्रोसीड करने के लिए। तो ये दो पार्ट में है बेटा। सबसे पहले आपको इसमें डिटेल नोटिफिकेशन का बारे में बताया है कि उसको आप डाउनलोड करके केयरफुली पढ़ें। तो इस पर हमने पुराना वीडियो बना रखा है, उसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहे हैं, तो आप लोग देख लीजिएगा और सारा इन्फॉर्मेशन उसमें समझ आ जाएगा आपको। उसके बाद आप इस फॉर्म को अप्लाई करिएगा। अब ये पूरा वीडियो देखिए, आपको सारा डिटेल समझ आएगा कि कैसे अप्लाई करना है। उसके बाद आपको अपना जो काउंसिल का रजिस्ट्रेशन है, यूपी नर्सिंग काउंसिल का, वो भी मैंडेटरी है आपको अपलोड करने के लिए। तो कैसे अप्लाई करना है, तो जिन्होंने जिनके पास नहीं है वो अप्लाई करें। हो सकता है आपका बीस से पहले आ जाए यूपी का रजिस्ट्रेशन, तो आप भी अप्लाई कर पाएंगे। तो उसका लिंक भी हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रहे हैं कि कैसे अप्लाई करना है और कैसे चेक करना है कि आपका रजिस्ट्रेशन नंबर बन चुका है कि नहीं। ठीक है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है उसका भी। इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए अपना जो भी टेंथ का ट्वेल्थ का जो भी क्राइटेरिया बुक है आपके पास रिजल्ट का, वो आप अपने पास रखें। पर्सनल डिटेल, पर्सनल इन्फॉर्मेशन, ये सब कुछ आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन में फिल करना है। इसको अप्लाई करने के लिए जो कैंडिडेट जो है वो अपना ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर जो वैलिड है उसको रखेंगे। It should be keep active for at least two years. और जो भी आप ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर डालेंगे कम से कम दो साल तक वो फ़ोन नंबर आप मत चेंज करिएगा। इस फॉर्म से में जो आप फ़ोन नंबर और ईमेल आईडी डालेंगे उसको आपको एक्टिव रखना है, क्योंकि जो भी कम्युनिकेशन होगा एनएचएम का वो इन मेल और फ़ोन नंबर के आधार से ही आपके पास पहुंचेगा। पहले में आपको क्या करना है, अपना नेम फिल करना है उसके स्टेप वन में, और उसमें अपना फ़ोन नंबर, कोर्स जो आप अप्लाई कर रहे हैं तो उसमें ऑप्शन है वो आपका हो जाएगा, पोस्ट कोड ऑटो फिल होके आएगा, और अपना फ़ोन नंबर, तो फ़ोन नंबर दो बार डालना है, एक बार डालना है फिर कंफर्म करना है, ईमेल आईडी डालना है फिर कंफर्म करना है। उसके बाद आप सबमिट करेंगे तो एक पॉपअप नोटिफिकेशन आएगा, उसमें आपको ओके करना है। वो ये बोल रहा है कि आपने जो इन्फॉर्मेशन फिल किया है वो करेक्ट है और आप इसके बाद एडिट नहीं कर पाएंगे। तो बेटा आपने सही फिल किया है तो उस पर ओके करेंगे, नहीं किया है तो उसको रीचेक करके फिर उसको फाइनल सबमिट करेंगे, ओके करेंगे। स्टेप टू में जाने से पहले आपके पास एक मेल आएगा, एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड, जो भी मेल आईडी आप प्रोवाइड करेंगे उस पर। तो आपको उसके स्टेप वन कंप्लीट करने के बाद अपना मेल ओपन करना है। मेल पे आईडी पासवर्ड है उसको आप लेके लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के टाइम आप चाहे तो अपना पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं, तो चेंज पासवर्ड का ऑप्शन होगा लॉगिन वाले पेज पे, और आपको फॉरगेट पासवर्ड का भी नोटिफिकेशन होगा तो आप फॉरगेट पासवर्ड भी कर सकते हैं। अपना एप्लीकेशन नंबर डाल के फॉरगेट पासवर्ड करेंगे तो आपको मेल और फ़ोन नंबर पे आपको कम्युनिकेट किया जाएगा पासवर्ड चेंज करने के लिए। तो उसके बाद आप ये पासवर्ड चेंज करने के बारे में हो गया, और फॉरगेट पासवर्ड के बारे में आपको लॉगिन करना है, तो जो लॉगिन आईडी और पासवर्ड आपके मेल पे आया है उससे आप लॉगिन करेंगे। उसके बाद आपको अपना पर्सनल डिटेल सारा फिल करना है, और इन सबको फिल करने के बाद आपको फ़ोटोग्राफ, अपना सिग्नेचर, तो ये हंड्रेड के बी से बिलो होना चाहिए, तीन मंथ से ज़्यादा ओल्डर फ़ोटो नहीं होना चाहिए, मतलब रिसेंट फ़ोटोग्राफ्स होने चाहिए आपके, ठीक है। उसके बाद आप को अगर कोई भी प्रकार का दिक्कत होता है इस फॉर्म को अप्लाई करने में तो आप एनएचएम के वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं, आ, जो कि ये मैं आपको लिंक दूंगा, और email ID N H M U P recruitment at the rate Gmail dot com, या फिर आप इस फ़ोन नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं zero two two six one three zero six two one nine. आप मंडे से फ्राइडे दस से छः के बीच में आप इस पर कांटेक्ट कर सकते हैं। तो ये मेल आईडी और फ़ोन नंबर भी हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करेंगे, जहां से आप डायरेक्ट इसको कॉपी करके इस पर कॉल कर सकते हैं, इन पे मेल कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको प्रोसीड करने से पहले I agree वाले पे क्लिक करना होगा इस तरीके से।
और उसके बाद आ प्रोसीड टू रजिस्टर, उसके बाद आपको रजिस्टर करने के लिए आगे प्रोसीड करना है। और जिन्होंने ऑलरेडी रजिस्टर कर रखा है click here to login, तो लॉगिन करने के लिए आप इस पर प्रोसीड करेंगे। उसके बाद आप लॉगिन करके आगे मूव ऑन करेंगे। लॉगिन करने के बाद आपको राइट हैंड कॉर्नर पे click here to fill the application form in detail, तो क्लिक here पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपका एप्लीकेशन ओपन होके आएगा और उसको आपको फिल करना है अपने सारे basic information, educational qualification, address details और अपने फ़ोटो सिग्नेचर और डॉक्यूमेंट जो रिक्वायर्ड है वो अपलोड करने होंगे। तो ये थी इन्फॉर्मेशन कि आपको यूपी CHO की जो 2800 VACANCY आई है उसको कैसे अप्लाई करना है, स्टेप पे स्टेप का हमने सारा बता दिया है। आप इसको ओपन करके अप्लाई कर सकते हैं। जहाँ भी आपको प्रॉब्लम हो, कुछ समझ ना आए तो आप हमें कमेंट करें, हम आपके लिए अवेलेबल हैं। आपके कमेंट का रिप्लाई ट्वेंटी फोर आवर के अंदर मिलेगा आपको, जिससे आपको।